नमस्कार, A to Z dishes Usha korjani में आप सबका स्वागत है। अब आप इसे देखकर तो समझ ही गए होंगे कि आज पास्ता बनने जा रहे हैं, पर ऐसा नहीं है। आज बनने जा रही है पास्ता की सब्ज़ी। अब आप ये भी सोच रहे होंगे कि पास्ता को तो आपने कभी सब्ज़ी के तौर पर सोचा ही नहीं होगा, पर आज मैं बना रही हूँ ये बढ़िया सी पास्ता की सब्ज़ी, जो आप इसे ऐसे ही खाएँ या रोटी या फिर चावल के साथ खाएँ, इतना मज़ा आ जाएगा ना, कभी सोची नहीं हो ऐसी सब्ज़ी आज हम बनाने जा रहे हैं। तो उसके लिए देखिए मैंने एक कप भरकर ये पास्ता ले लिए हैं। ये कर्ल शेप वाले मैंने लिए हैं, आप कोई और भी शेप ले सकते हैं पास्ता का। अब हम गैस को ऑन करेंगे और प्रेशर कुकर रख देंगे। झटपट से भी बन जाती है और बहुत ही बढ़िया लगती है। एक चम्मच तेल डाल दिया और जैसे ही गर्म हो जाए तो एक चौथाई चम्मच जीरा, दो बारीक कटे हुए प्याज और दो से तीन कटी हुई हरी मिर्ची डाल दें। इसे आपको भून लेना है, प्याज हल्का सा लाल हो जाए ना तब तक, ज़्यादा लाल ना करें, नहीं तो क्या होता है ना कि फिर वो प्याज एकदम जला हुआ लगता है। तो बस इस तरह से अच्छे से भून लीजिएगा। तकरीबन दो से तीन मिनट तक प्याज को भूनना है या हल्का लाल हो जाए तब तक। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, और ये जो सब्ज़ी है ना बहुत ही बढ़िया लगती है। देखिए प्याज हल्का लाल हो गया तो इसके अंदर हम डाल देंगे आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। बस इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद ना मैंने दो से तीन टमाटर काट कर मिक्सर में डालकर पीस लिए थे, यानी कि टमाटर की प्यूरी आपको डाल देनी है दो से तीन टमाटर की, और इसे भी आपको एक से दो मिनट तक भूनना है ताकि टमाटर का कच्चापन दूर हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से मैंने इसे भून लिया है एक से दो मिनट तक, ताकि टमाटर का पूरा कच्चापन दूर हो जाए। बस इस तरह से हो जाएगा। देखिए ऐसा हो जाए ना, तब इसके अंदर हम सारे मसाले डालेंगे। ज़्यादा मसाले नहीं डालते हैं, बस आधी चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, और इसे फिर से मिक्स कर लीजिए। बहुत ही कम मसालों में और बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी लगती है। स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और इसी के साथ ना ये पास्ता डाल देंगे। तो बस ये मैंने एक कप जितने पास्ता इस्तेमाल किए हैं। पास्ता डालने के बाद इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है। समझ लीजिए आपको इसे भूनना है एक मिनट के लिए। इसे भूनने के बाद ना यहाँ पर मैंने दो कच्चे आलू ले लिए थे मीडियम साइज़ के, इसके छिलका निकाल कर मैंने लंबा काट लिया था और बस इसे भी मैंने एक मिनट तक भून लिया। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ पानी। तो यहाँ पर मैंने इसके अंदर दो कप जितना पानी डाला है। मीडियम साइज़ के जो कप आते हैं ना, दो कप पानी डाल दे, अच्छे से मिक्स कर ले और कुकर का ढक्कन देकर इसे हमें दो विसल यानी कि दो सीटी आने तक पका लेना है। जैसे ही पक जाए, पूरा प्रेशर ख़त्म हो जाए ना, उसके बाद ही ढक्कन को खोलें, पहले ही नहीं आपको खोलना है। पूरा प्रेशर ख़त्म हो जाए उसके बाद खोलें और ये गर्मा गर्म बहुत ही मज़ेदार सी ये पास्ता की सब्ज़ी बनकर तैयार है। आपको सुनने में अजीब लग रहा होगा पर ये सच्ची में बहुत ही टेस्टी लगेगी। घर पे भी सभी को पसंद आएगी, तो घर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.